नमस्ते दोस्तों, छायार सोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है सबसे ज़्यदा पसंद किये जाने वाला जो फल है वो आम है और आम को फलो का राजा भी बोला जाता है तो आज हम आम से ऐसा डिजर्ट बनाएंगे जिसको खाकर आपको और आपकी पूरी फैमली को मजा आ जाएगा तो चलिए रेशेपी की तरफ चलते हैं तो इसके लिए सबसे पहले रबड़ी तयार कर ले रबड़ी बनाने के लिए सबसे पहले गैस अन करें और इसके उपर एक कड़ाही रख दें अब इसमें आधा लीटर दूद डाल दें मैं यहाँ पर फूल क्रीम मिल्क ले रही हूँ आप चाहें तो टोंड मिल्क भी ले सकते हैं पहले फ्लेम हाई कर दें ताकि जल्दी से इसमें उबालाने लगे और जब उबालाने लगे तो फ्लेम लोटू मीडियम कर दें और चलाते हुए इसको गाढ़ा करें यहाँ पर मैंने दूद को चलाते हुए आधा बचने तक गाढ़ा कर लिया है अब इसमें 4 टेबली स्पून या एक चौथाई कप चीनी डाल कर अच्छी तरे से मिला ले चीनी डालने से दूद्ध थोड़ा पतला हो जाता है इसलिए 2 मिनट तक इसको और उबाल ले दो मिनट के लिए मैंने दूद्ध को उबाल लिया है अब इसमें कटे हुए काजू बादाम पिस्था डाल दे रही हूँ आप अपनी पसंदन सार ड्राइप प्रूट्स डाल दे अब गैस ओफ करके आधा छोटा चमच इलाइची पाउडर डाल कर अच्छे से मिला ले तो ये हमारी रबडी त्यार हो गई है अब आप चाहें तो इसको ऐसे ही खा सकते हैं लेकिन आज हम इससे कुछ नया बनाने वाले हैं अब हम इसको ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख देंगे अब रबडी हमारी त्यार हो गई है तो इसको मैंगो रबडी बनाने के लिए आम को मैंने क्यूब में कट कर लिया है क्यूंकि इसको पीसना ही है इसलिए आप किसी भी शेप में कट कर ले अब इसको मिक्सी जार में डाल दे मैं यहाँ पर मालदा आम ले रही हूँ अभी मेरे पास घर में यही आम रखा था आप अपनी पसंदन सार चाहे तो दूसरा आम ले लिजिए और मुझे कमेंट में लिख कर बताईएगा कि आपने कौन सा आम लिया और आपकी रेशेपी कैसी बनी बिल्कुल इसी तरह से हमें इसका गाढ़ा पेश्ट चाहिए अब एक बाउल ले और इसमें आधा कप दूध डाल दे अब इसमें एक टोस्ट डाले और अच्छी तरह से डुबा कर बाहर निकाल ले और जिस कंटेनर में आपको ये स्वीट बनाना है उसमें अच्छे से सेट करके टोस्ट लगाते जाए कंटेनर के साइड में थोड़ी सी जगे बच रही है तो मैंने एक टोस्ट के दो टुकड़े कर दिये हैं अब इसको भी यहाँ पर सेट कर देंगे रबड़ी हमारी अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है अब इसमें ये मैंगो पल्प डाल कर अच्छे से मिला ले हमारी मैंगो रबड़ी बनकर त्यार हो गई है अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ अब टोस्ट के उपर फिर से थोड़ा थोड़ा दूद इस तरह से डाल दें ताकि थोड़ा बहुत कसर हो तो टोस्ट अच्छे से भीग जाए अब इसके उपर ये मैंगो रबड़ी डाल कर अच्छे से फैला दें एक बराबर कर लें लाज्ट में डेकोरेशन के लिए थोड़ा सा छोटे टुकडों में कटे हुए आम डाल दें और कुछ बारीक कटे हुए ड्राइप प्रूट्स टाल दें इसको बंद करके चार से पाच घंटे के लिए फ्रीज में रखतें तो लगभग पाच घंटे के बाद अच्छी तरह से ये सेट हो गया है और देखिए इसको देखकर आपके मुँ में भी पानी आ रहा होगा है ना तो चलिए अब इसको सर्प करके देखते हैं तो दोस्तो ये थी हमारी गर्मी स्पेशल डेजर्ट की रेसेपी अगर आपको मेरी ये रेसेपी पसंद आई हो तो कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तो याद रखें कि कुकिंग जब भी करें दिल से करें झाल झाल